हेलो फ्रेंट्स मैं हूँ हर योम और स्वागत है आप सभी का आपके ब्यूरिफुल से चैनल बायवाला में आज से हम लोग क्लास सेवेंथ का चैप्टर नमबर सेवें वेदर क्लाइमेट एंड अड़ेप्टेशन्स ओफ एनिमल्स टू डेट क्लाइमेट स्टार्ट करने ज आते हैं और आज हम लोग मिल्ली समझेंगे कि वेदर क्या होता है क्लाइमेट क्या होता है और कल के वीडियो में हम लोग बात करेंगे अड़ेप्टेशन्स ओफ एनिमल्स टू क्लाइमेट इसका मतलब क्या होता है अड़ेप्टेशन्स ओफ एनिमल्स टू क्लाइमेट यह आपको कल पता लगेगा आज नहीं पता लग पायागा ठीक है तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे वेडर होता है और क्लाइमेट क्या होता है वेडर होता है किसी खास जगह का जो करता है उसको पूलते हैं जैसे आज यहाँ पर बारिस हो रहा जिस एरिया में अभी हम है उस एरिया में भी बारिस हो रहा तो हम क्या बोलेंगे आज का वेडर खराब है अगर अभी धूप उख जा तो हम क्या बोलेंगे कि आज का वेडर ठीक है यहीना हम लोग बोलते हैं और जो क्लाइमेट होता है वो होता average, मतलब किसी खास जगह पर कैसा temperature है, कितना humidity होता है, उसके बारे में जब हम लोग बात करते हैं, तब weather बोला जाता है, तो आज का lecture बहुत ज़्यादा important है, इसे questions आ सकते हैं, एक questions, तो चलिए सुरू करते हैं इस वीडियो को, तो सबसे पहले हम लोग क्या समझेंगे, कि weather क्या होता है, weather क्या होता है, weather, पहले definition एक बार लिख लें हम लोग, conditions of a specific location, condition of a specific location, specific मतलब किसी particular location का, जो condition होता है, उसको हम बोलते हैं, weather, on a specific day, किसी खास दिन में, on a specific day, specific day, किसी खास दिन, weather, किसी particular day के लिए हम बोलते हैं, specific मतलब particular, लिख लिज़े, जो जो meaning आपको नहीं पता है, particular, अब हम लोग बात करते है, climate क्या होता है, दुनों में पहले difference हम लोग समाझ लेथे, तब इसके बारे में हम लोग deep में पढ़ हिएंगे, तो हम बात करते है, climate क्या होता है, तो climate क्या होता है, average condition, average condition, जो average निकालते हैं उसको बोला जाता है climate, ठीक है, over many years, जो बहुत सालों से चलता आ रहा है, over many years, जो scientist होते हैं वो पहले ही predict कर देते हैं कि temperature क्या होने वाला है, पिछले साल के data को देखकर, और भी बहुत सारा data देखा जाता है, आज मैं बताऊंगा total चीद आपको, तो climate क्या होता, average condition over many years, जो बहुत सालों से जो condition चलता आ रहा है, उसको हम climate बोलते हैं, और weather क्या होता, condition of a specific location, किसी particular location का, किसी खास location का, और specific day, उसको हम बोलते है, weather, ठीक है, जब weather खराब होता है, तो वो हमारे daily activity को affect कर देता है, weather जब खराब होता है, तब क्या होता है, हमारा daily activity affect हो जाता है, affect daily activities, जैसे, मोसम खराब हो जाता है, तो आप लोग इस पूल नहीं जाते होगे, सबसे इसका simple example, ठीक है, और climate का क्या होगा, अगर माल लिजे किसी पर एक दिन बारिस हो गया, तो ठीक है, चलेगा, इसकूल नहीं जाएंगे, अगर हर रोज बारिस हो, तब क्या करेंगे, हर रोज इसकूल नहीं जाएंगे, ऐसा नहीं, तब हम लोग क्या करेंगे, उस हिसाब से धल जाएंगे, अडेप्ट कर जाएंगे, तो उसी के बार को affect करता है climate affect lifestyle यह हमाई style को affect structure को affect करता है social structure को affect करता है event culture ठीक है इसको नोट कीजिए अब हम लोग काफी डीप में बात करने जा रहे हैं वेदर क्या होता है उसके बारे में कर लें इतना नोट वेदर क्या होता है day to day conditions चलिए वेदर वेदर क्या होता है day to day condition of the atmosphere दा दे टू डे कंडिशन अफ दा एट्मोस्पेयर जो हमारा एट्मोस्पेयर है उसका हर दिन का जो conditions होता है उसको हम वेदर बोलते हैं जैसे हम बोलते हैं आज का वेदर खराब है मतलब उस दिन का conditions के बारे में बात करते हैं at a place with respect to the at a place क्या चीज क्या चीज के basis पर हम करते हैं जैसे temperature कितना बढ़ गया है water content कितना बढ़ हुआ है मतलब humidity rainfall कितना होगा wind speed क्या है यह सब conditions है जिसके अधार पर हम वेदर का प्रेडिक्शन करते हैं तो वेदर का पहले definition पर यह the day to day condition of the atmosphere at a place with respect to the लेखिये with respect to the temperature सबसे पहला क्या है temperature के basis पर humidity के basis पर humidity कितना है humidity मतलब water content humidity के बारे में भी अभी मैं पढ़ाऊंगा आपको water content कितना है air में जो water present होते है gas के form में water vapor के present में उसका कितना content है और क्या क्या rainfall कितना होने वाला है rainfall यही सब मेली conditions है जिस पर यह depend होता है और भी conditions होते है जासे wind speed etc यह सब particular conditions है जिस पर किसी भी दिन का weather डिपेंड करता है is called weather at that place is called weather at that place weather at that place मतलब मेरे यहां का weather कुछ और होगा और आपके यहां का weather कुछ और होगा weather किसी खास जगवों का होता है ठीक है और climate पुरा overall average आग या समझ में जैसे आप से कोई पुछेगा कि maximum temperature कभ होता है maximum temperature दिन भर में maximum temperature कभ होता है बताइए कभ होता है afternoon में होता है दोपहर में afternoon में और minimum temperature कभ होता है early morning में minimum temperature कभ होता है early morning में इसको note किजिए अब हम लोग weather report के बारे में बात करने जा रहे हैं जो weather forecasting होता है जो मौसम भी भाग होते हैं कैसे report देते हैं ठीक है कर लिए इतना note अब हम लोग क्या बात करते हैं weather report कैसे prepare होता है कौन prepare करता है जो prepare करता है उसको हम क्या बोलते हैं सब के बारे में अभी हम लोग बात करने वाले हैं चलिए heading लगाए वेदा रिपोर्ट वेदा रिपोर्ट वेदा रिपोर्ट क्या होता है वेदा रिपोर्ट इन्फोर्मेशन प्रोभाइड कराता है क्या कराता है प्रोभाइड इन्फोर्मेशन क्या चीज का इन्फोर्मेशन प्रोभाइड कराता है क्या चीज का इन्फोर्मेशन प्रोभाइड कराता है कितना हो रहा है वाइंड कितना स्पीड में चल रहा है स्नोफॉल कितना हो रहा है किसी जगों पर अगर भर्क गिर रहा है तो स्नोफॉल कितना हो रहा है रेन्फॉल कितना हो रहा है रेन फोल कितना हो रहा है यहीं सम्में कंडिसांस है और भी चीज जैसे बताया जाता है जैसे ए टी सी चीज़ यह पहले और कंडिसान लिखिये जैसे और क्या क्या बताता है वेदा रिपोट टाइम ओफ संसेट पहले संडाइज लिखिये Time of Sunrise, Time of Sunset, Sunrise मतलब सुर्योध है, सुर्ष जब निकलता है उसका क्या time है, सुर्ष कब डूबेगा, उसका time बताएगा, कौन बताता है, वेधर रिपोट वाला, और क्या क्या बताता है जैसे, Time of Moonrise, चंद्रमा कब निकलेगा और क्या बंदा आएगा टाइम ओफ मून सेट चंद्रमा कब गायब होगा यह सब बताया जाता है मिली ठीक है अब हम बात करते हैं यह रिपोर्ट तयार कौन करता है तो यह रिपोर्ट तयार करता है मेट्रियो लोजिकल डिपार्टमेंट के आदमी ठीक है वेदर रिपोर्ट आर प्रिपेर्ड बाई लिखिये वेदर रिपोर्ट आर प्रिपेर्ड बाई चलिए स्पेलिंग ध्यान से देखियेगा M-E-T-E-R-O M-E-T-E-O-R-O-L-O-G-I दिख रहा है सभी को L-O-G-I-C-L मेट्यो रो लोजिकल डिपार्टमेंट हाँ सही है मेट्यो मेट्यो पढ़िए पहले मेट्यो रो मेट्यो रो मेट्यो रो लोजिकल मेट्यो रो लोजिकल मेट्यो रो लोजिकल मेट्यो रो लोजिकल डिपार्टमेंट पढ़ना पले सिखिए Meteoro Meteoro 5 बार बोलिए इसको Meteorological Department कौन तयार करता है Meteorological Department ठीक है बोलने आ गया पढ़ने आ गया और वो जो Department के आदमी होते हैं सरकार के of the government Meteorological Department आगया पढ़ने अगर सही से प्रोनांसियेसर नहीं हो पा रहा है तो इसको निखिए हिंदी में Meteoro Meteorological Meteorological 5 बार 10 बार बोलिएगा आपने आप हो जाएगा चलिए अब हम लोग बात करने जारे Meteorology क्या होता है जब हम लोग इसकी क्या करते हैं जब इसके बारे में हम knowledge गेन करते हैं इस्टाडी करते हैं उसको बोला जाता है Scientific study of the atmosphere Meteorology Meteorology क्या होता है Scientific Study of the Atmosphere जब हम लोग atmosphere की scientific study करते हैं तब बोला जाता है Meteorology क्या चीज के basis पर होगा अब तक तो आपको सब्सक्राइब ही गया होगा Temperature इसर वाइन्ड इति पर इति प्रेसर पीड पर इसर लिफ्लिट ठीक है और यहां पर यह study किया जाता है कि कैसे यह time के साथ में change हो रहा हाव दे चेंज विथ टाइम क्या बताया जाता है हाव दे चेंज विथ टाइम यह समय के साथ कैसे बदल ला है वो बताते हैं Meteorology Department के आदमी अब Meteorologist क्या होता है जो इसके बारे में study करता है कोई भी चीज के बारे में जो study करता है उसके अंत्यम लोग इस्ट लगा जाते है जाते बायो लोगी करेगा बायो लोजिस्ट फिजिक्स का करेगा फिजिस्थ जिरुक्स का करेगा थिजिस्च चेमेस्ट का खरेगा या क्यमिस्ट वैसे ही petroleum का करेगा तो meteorologist ठीक है metereologist पढ़ने आगे आप यह क्या होता है Meteorologist is a person मेट्रियोलोजी इज आ पर्सन फू इस्टाडी दा मौसं फू इस्टाडी दा वेदर ठीक है अब यह पता कैसे किया जाता इसके बारे में हम लोग बात करते हैं इसको पहले नोट कीजिए स्पीड हो रहा है क्या समझ में आ रहा है चलिए अब हम लोग बात करते हैं कैसे यह पता किया जाता है यह जो मेट्रियोलोजिस्ट होते हैं वो कैसे पता करते हैं जो वेदर एक्सपर्ट होते हैं जो वेदर एक्सपर्ट जो मोसम विभाग के एक्सपर्ट होते हैं वो कंप्यूटर के हेल्प से बताते हैं बेदर हेल्प कंप्यूटर बहुत सारा उसमें एडवांस टेकनोरोजी का मसीन लगा होता है उसके हेल्प से बताया जाता है टेकनोरजी computer technology के help से बताया जाता है and data from and data from earth station और जो यहां का data होता है इसके अधार पर बताया जाता earth station के data के अधार पर जो यहां का station होता है उसके data के अधार पर बताया जाता यहां का जो मौसम होता है उसके विभाग उसके अधार पर बताया जाता और सेटलाइट का भी यूज किया जाता है and सेटलाइट सेटलाइट का भी यूज किया जाता है to predict to predict weather weather को predict करने के लिए कोई दिकत नहीं है to predict the weather and this is known as इसको क्या जाना जाता है नाम से and this is known as weather forecasting और इसको इसी टेखनीक को weather forecasting बोला जाता है क्या होता है weather forecasting पढ़िये बोड पर से weather expert यूज कम्प्यूटर टेकनोलजी सुरी क्या क्या मैं बोल ला हूँ weather expert यूज computer technology जो computer technology होता है उसका यूज करते है and data from earth station और वो earth station से data उठाते है मतलब यहां का data उठाते है and satellite to predict the weather और satellite का भी यूज करते है to predict the weather उसी को बोला जाता है मौसम भी भाग weather forecasting team ठीक है यह सब मौसम का prediction करते है कभी-कभी ऐसा होता है कि मौसम का prediction किया जाता है बट वो फेल हो जाता है तो मौसम का prediction करना बड़ा tough task होता है ठीक है जैसे आपके मन में क्या question आता होगा weather predictions sometimes are wrong weather predictions are sometimes wrong कभी-कभी वो गलत हो जाता है weather का prediction क्यों होता है क्योंकि इसमें हजारों सारे factor depends होता है कई 100 factors पर यह डिपेंड होता है depends upon hundreds of factors hundreds of factors बहुत सारा factor पर depend करता है मौसम विभाग को बहुत ज्यादा tension होता है वो बेचारा बता देता है पहले predict करता है और इधर सब जगा प्रचार हो जाता है कभी-कभी rain होता ही नहीं है तो मौसम विभाग की बेज जाती होती है लेकिन यह predict करना इतना आसान नहीं है not easy to predict है यह not easy to not easy to predict क्यों है predict असान नहीं है क्योंकि यह complex phenomenon है इसकी पूरी टीम होती है बहुत बड़ा बहुत बड़ा पड़ा पड़ा इसके ठीक है नोट किजिए कर लिए इतना नोट डाउन रब कर दू चलिए अब हम लोग बात करते है what causes changes in weather weather कैसे कैसे change होता है उसके बारे में हम लोग बात करते है क्या क्या कारण होता है जिसे weather change होता है what causes change in weather तो weather changing mainly sun के कारण ही होता है sun के कारण जो सूर्ज है उसके अखारण प्रॉपर नूट्स बनाते जाईए और रेविजन करते जाईए चलिए वाट कोजे चेंद्य दिन वेदर खेडिंग लगाईए वाट कोजे चेंद्य इन वेदर चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं अर्थ का जो वेदर है वो कौन ड्राइब करता है तो अर्थ के वेदर को ड्राइब करता है मतलब चलाता है जो वेदर का जो परिवर्तन होता है वो कौन कराता है सन करता है सन क्या सबको पता होगा अभी तक एसपेयर ओफ होट गैस होट गैसस brass गरम गैसिस का गोला है कौन कौन keeping गैस होता है यह सब आपको बीडियो देखना है तो ट्लास एट में जाना परेगआ खीक है मतलब इस पेयर क्या होता है गोला जैसे फूटबॉल क्या है इस पेयर है तो वो गोला है बड़ा सा गोला है होट गैसे का गर्मा गरम गैसे का ठीक है अब इसमें होता क्या है तो सन से इनर्जी आता है सन से जो लाइट आता है वो अर्थ के सर्फेस पर परता है इसी कारण से वेदर का परिवर्तन होता है इनर्जी अब्जर्ब और रिफ्लेक्टेड बाइद अर्थ सर्फेस पर डिपेंड करता है इनर्जी अब्जर्ब और रिफ्लेक्टेड बाइद अर्थ सर्फेस जो इनर्जी अब्जर्ब होता है और रिफ्लेक्ट होता है अर्थ सर्फेस करता है उसी पर डिपेंड होता ह आयर्ट सर्फेस। ठीक है? ओसन्स भी डालिये, ओसन्स का जो सराउन्डिंग होता है उसको भी डालिये and the surrounding ठीक है? इनर्जी अब्जोर्ब अन्डिफ्लेक्टेर बाइदा अर्फ सर्फेस ओसन्स इसा पर डिपेंड करता है And the atmosphere play important role in determining the weather of a particular place. और जो atmosphere होता है, वो weather को determine कर देता है. नोट करते जाएए, जो elements होते हैं weather के, उस पर भी depend करता है. जो temperature होता है, वो उस पर भी depend करता है, beside the sun. Suns के अलावा, जो सूरज है, beside the sun. जो सूरज है, उसके अलावा, चेंद्य दिन different element of weather करता है. Depend. बहुत है, जोउप community changed होता है, जोउप इपेंड करता है. जोउपने जाएए, जोऊप इपेंड करता है. इसको नोट किजी है? कर ले इतना note down अब हम लोग बात करते हैं weather का कौन-कौन से element पर depend करता है कौन-कौन से element पर depend करता है जो यहाँ पर लिखा हुए besides the changes in different element of the weather कौन-कौन से different element होते हैं जिसके change होने पर यह depend करता है इक्स्ट्रा सबसे पहला क्या है सबसे पहला क्या है जो energy absorb करेगा and reflect करेगा from the earth surface ocean and the atmosphere और second क्या है यह वाला underline कर लिजे element of the weather ठीक है अब हम लोग बात करते हैं element क्या-क्या है weather का क्या-क्या चीज़ पर depend करता है रब कर दूशको 1,2,3, start चलिए जो सबसे पहला element है वो है temperature second क्या है weather है sorry weather नहीं rainfall weather depend होता है ठीक है तो सबसे पहले लगाईए heading elements of the weather और इसमें सबसे पहला लगाईए temperature elements of weather weather का क्या-क्या elements होता है तो सबसे पहला जो element है वो क्या है temperature temperature तो maximum temperature कब होता है दिन का यह तो आपको अब तक समझ में आही गिया होगा मैं एक बार फिर से बता रहा हूं maximum maximum temperature कब होता है बताए गुड आप्टर नून सर गुड आप्टर नून में जो करते हो नो तुमनों गुड आप्टर नून सर इस्कूल में अब तक स्कूल सब बन्ध है चलिए और रात में क्या होता है temperature लो होता है क्यूं लो होता है संडे फॉल नहीं करता है low temperature संडे रात में सुर्ज होता है क्या नहीं नहीं होता है इसी कारण से टेम्प्रेचर राट का होता है लो हो जाता है संडे रात में नहीं परता है और टेम्प्रेचर मेजर करने के लिए हम लोग इस्पेशल थर्मोमेटर का उज़ करते हैं for the measuring of temperature we use special thermometer, जिसको maximum और minimum thermometer बोलते हैं, लिख दे पुरा language में, language छोड़िए, लिखिए सिधा, special thermometer का हम लोग यूज करते हैं, special thermometers का यूज करते हैं, क्या चीद मेजर करने के लिए, temperature मेजर करने के लिए, जिसको क्या बोला जाता है, maximum और minimum thermometer, thermometer के बारे में आप पढ़े हो कभी पहले, कोई chapter में, याद है, heat chapter में मैं आपको पढ़ाया था, नहीं पढ़े हैं, तो जाकर पढ़ लिजेगा एक बार, simply बस इतना point याद रखना है आपको, कि वो जो special thermometer का यूज किया जाता है, temperature मेजर करने के लिए, उसका नाम है, maximum और minimum thermometer, और आपको कुछ याद नहीं रखना है, ठीक है, अब हम लोग बात करते है, humidity और rainfall के बारे में, इसको रव कर दूँ, अच्छे से, अच्छे से पहले note क कि जिए, चलिए, humidity और rainfall, हेडिन लगाई है, humidity और rainfall, humidity और rainfall, humidity क्या होता है, जो water content होता है, amount of water vapor present in air, क्या होता है, amount of water vapor present in air, जो हवा में water vapor present होता है, उसी को हम बोलते है, humidity, humidity मेजर करने के लिए, हम लोग किस इस्टूमेंट का यूज करते है, hygrometer, ठीक है, क्या चित के help से करते है, hygrometer, device used to measure humidity और hygrometer, device used to measure humidity और hygrometer, दिख रहा है, सबको clear, किस device से हम लोग करते है, hygrometer से, यह आप बोला जाता है, इसको, psychrometer भी, पी, एच, वाई, spelling check कर लो, मैं, पी, एस, दिख रहो, नहीं दो, अभी, तुरांट आने, लोग करते है, साइटर, चलिए, हो गया, पी, एस, वाई, पी, एच, आरो, म, इच, आर, यही है, किस से हम लोग करते है, हम लोग करते है, और जब, ग्लोबल स्केल पर मेजर करना होता है, पूरा जो अर्थ है, इसका मेजर करना होता है, तब हम लोग satellite से मेजर कर लेते हैं जब global scale पर मेजर करना होता है global scale पर तब हम लोग जो remotely controlled satellite होता है जो remote से control होता है उससे हम लोग को मेजर कर लेते हैं remotely controlled satellite से ठीक है remote control होता है global scale पर मेजर करना होता है जब humidity बढ़ जाएगा तो rain का chance ज्यादा होता है greater the humidity level more chances of rain जब humidity level बढ़ जाता है तो बर्सात का chance ज्यादा होता है ठीक है इसको note की दिये पहले and vice versa भी लिख ले जिए मतलब इसका उल्टा and vice versa vice versa का मतलब समझ में आता है सबको नहीं आता होगा रूकिया मैं बताता हूं vice versa मतलब होता है इसका उल्टा बहुत जगह पर आपको बूक में मिलेगा vice versa लिखा इसका मतलब क्या होगा जैसे greater the level of humidity more chances of rain मतलब ज्यादा humidity level बढ़ गया तो rain का chance ज्यादा है और जब humidity level कम गया तो rain का chance कम है इसी का मतलब होता vice versa उल्टा जैसे तुमको स्कूल में कोई गाली देगा तो तुम क्या करते हो बोलते हो उसका उल्टा तुम ही को परेगा तो वही वाला यहां पर भी खेल अपलाई होता है त्युक्त टीक है यह नहीं सब स्कूल में करता है बदशपन में अब हम लोग बात करते हैं रेंफाल के बारे में तो रेंफाल रेंगेज आ जाता है क्या है यहां चलित थोड़ा मैं स्पीड में पढ़ा रहा हो हो क्योंकि ज्यादा पढ़ाना है में तो लेक्चर का डियूरेशन बहुत बड़ा हो जाएगा ठीक है रेनफॉल इद मेजर बाई रेनगेज रेनफॉल रेनफॉल इद मेजर बाई रेनफॉल यह रेनगेज की हल्प से मापा जाता है रेनफॉल इसमें रेनगेज क्या होता है इसको रब कर दूँ ऐसा सिम्पल सा मारकिंग किया हुआ एक बरतन होता है मेजरिंग सिलेंडर इसको हम बोलते हैं ओतना ही रेंफॉड रहा है। ठीक है क्या लगा हुआ है फनेल लगा हुआ है तू कलेट रेन वॉर्टर इसमें क्या होता है बारिस का पानी कलेट हो जाता है ऐसे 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 मार्किंग होता है इसमें ठीक है अब हम बात करते है हुँमीडीटी लेडन्वाइंड के बारे में हुँमीडीटी लादन्वाइंड के बारे में हुँमीडीटी लादन्वाइंड जो हता वही बर्था को लेकर आता है यह TOPIC IMPORTENT है अभी जो मैं पढ़ा रहा हूँ वो वाला उससे questions आ सकता है चलिए heading लगाईए humidity laden winds humidity laden winds humidity laden winds इस हवा का मतलब क्या होता है ऐसा हवा जो बर्सा लाता है उसी कोम बोलते है humidity laden winds ये कैसा हवा है rain लाने वाला हवा है rain brought वाला हवा है ठीक है कोई दिकत नहीं इतना समझने में चलिए ये जो हवा होता है वो दो टाइब का होता है एक होता है southwest monsoon और एक होता है northwest monsoon ये वाला काफी important है southwest monsoon और second होता है नौर्थ वेस्ट मौनसून southwest monsoon और नौर्थ वेस्ट monsoon जो southwest वाला monsoon होता है वो जून से September तक आता है कहां से कहां तक जून टू सेप्टेंबर अब बड़ा heavy rainfall होता है जैसे जो गर्मी का सीजन होता है गर्मी का सीजन जून टू सेप्टेंबर का सीजन उसमें southwest monsoon होता है southwest monsoon क्या होता है उसके बारे में हम लोग अभी पांच मिनट में तुरंथ बात करने वाले हैं ये जो monsoon होता है इसमें heavy rain होता है इसमें बहुत जोड़दार बारिस होता है और जो northwest monsoon होता है वो नौवंबर में स्टार्ट होता है कबसे धान के सीजन में समझ में आ रहा है सबको क्या बात है क्या बात है आ रहा है सबको समझ में जिसको जिसको समझ में आ रहा है सब हाथ उठा है आ रहा है आपको समझ में क्या बात है अब एक गलत है northwest monsoon क्या होता है ऐसा मांसूज जो नॉम्बर से मार्च में आता है नॉम्बर से मार्च में क्या चीज का खेती होता है धान का या गेहू का गेहू का होता है फीट का खेती होता है कन्फ्यूज नहीं होना है ठीक है और साथ वेस्ट वाला क्या है जून टू सेप्टेमबर के आचित क्या खेती होता है पैडी का धान वाला कन्फ्यूज नहीं होना है ठीक है और इसमें क्या होता है जो गेहू का सिजन होता है उसमें बहुत कम वर्था होता है लाइटर रेन बहुत कम वर्था होता है ठीक है इसको note किजिए ठीक है इसको पहले note किजिए फिर हम लोग आगदे बात करते हैं क्या क्या होता है June to September में कहा कहा से आता उसके बारे में बात करते हैं अब यहां से थोड़ा बहुत geography से भी यह connect हो जाएगा ठीक है बस आपको यह याद करते चले जाना है थोड़ा बहुत समझ में नहीं भी आगा तो कोई बात ने बस याद कर लिजेगा पूरा जो जो मैं बता रहा हूँ यह सब important है सब exam में पुछा जाएगा ठीक है चलिए अब हम लोग बात करते हैं wind के बारे में wind के बारे में wind क्या होता है सबको पता होगा अभी तक moving air is called wind जो हवा चलता है उसी को हम बोलते हैं चलिए अब यहाँ से wind स्टार्ट होता है जो southwest वाला monsoon होई southwest वाला वो हुमिडेटी ले देन होता है हुमिडेटी हुमिडेटी लादेन हुमिडेटी लादेन इंडिया नोसन से कहां से आता है इंडिया नोसन से और और भी आता है कुछ जगों से जैसे बे ओफ बंगाल से आता है बे ओफ बंगाल हाँ सही है चलिए यह कहां कहां से आता है इंडिया नोसन और बे ओफ बंगाल से आता है कांचा साउथ वेस्ट वाला मौन्शुन ठीक है साउथ वेस्ट वाला मौन्शुन तो ब्रिंग रेन इंडिया तो ब्रिंग रेन इंडिया इंडिया में साथ वेस्ट मॉंसुन कहां से आता है इंडिया नोसन और बे अफ बंगाल से इसको बस आप पॉइंट आउट करके नोट डाउन कर लिजिए ठीक है इसको आप note down कर लिजिए और इसको याद कर लिजिएगा कहां कहां से आता है यह काफी important है थोड़ा बहुत कम समझ में आगा कोई बात नहीं है बस इसको note करते जाएए southwest monsoon humidity lag and wind from Indian Ocean and Bay of Bengal to bring rain in India जो southwest monsoon होता है वो कहां से आता है इंडिया नोशन और Bay of Bengal से बस इतना याद रखियेगा एक पॉइंट और कुछ नहीं southwest monsoon इंडिया नोशन और Bay of Bengal इसको note किजिए winter season में जब हवा चलता है तब कैसे हम लोग को ठंड लगता है उसके बारे में हम लोग बात करते हैं during winter when the wind blow from the mountain of north India जब north इंडिया के mountain से हवा चलता है तब हम लोग को ठंड लगता है इसको note कर लिए चलिए अब next point लेखिए during winters जो winter season होता है उसमें क्या होता है when the जो ठंडा वाला हवा होता है when the winds blow जब हवा ठंडा वाला चलता है from the mountain कहां से चलता है from the mountain वो कहां से चलेगा mountains वो mountains चलता है कहां के mountain से north वाले रिजन के mountain से कई लोग को ये समझ में आही नहीं रहा होगा ये geographic actually part है ठीक है जो north Indian mountain है वहां से जो हवा चलता है वह हवा आता है ठीक है towards the north plains towards the north northern plains इसको बस आपको याद रखना है और कुछ समझना उमझना नहीं है बस आपको याद करते चला जाना है the plains become very cold उसके बाद क्या होगा जो plains होता है वह ठंधा हो जाता है becomes very cold क्योंकि ये geography में आपको बहुत दिन बाद पढ़ना है ठीक है यह आभी पढ़े भी होईएगा तो आपको समझ में नहीं आए होगा तो इससे अच्छा है कि बस आप कुछ पॉइंट इसका याद कर लेजिए क्या-क्या याद रखना है जो southwest monsoon होता है southwest monsoon humidity लादन वाइंड जो चलता है वो इंडिया नोशन और बेव बंगाल से चलता है during winter when the wind blow from the mountain of North India जो North Indian mountain है वहां से हवाँ चलता है Northern plants की ओर ऑर जो रिजन होता है प्लेंस वाला जो पठार वाला जो प्लेंस वाला रिजन होता उसमें ठंडा फहला देता है बस आपको याद रखना है जो north india के mountain है वो northern वाले रिजन में ठंड कर देता है बस इतना याद रखना और कुछ नहीं, ठीक है इसको नोट किजिए, थोड़ा बहुत ऐसे ही आपको कहीं कहीं पर प्रोब्लेम आगा, अगले लेक्चर से आपको प्रोब्लेम नहीं आगा, क्योंकि वहाँ पर जियोग्राफी का कहीं पर यूज नहीं आगा, और इसको अगर मैं बताऊंगा तो बहुत ज्यादा टाइम लग जाएगा, एक घंटा लगेगा कम से कम, पुरा जियोग्राफी बताना परेगा आपको, कहां पर कौन सा माउंटेन है, पुरा रिवर लेक, तब यह समझ में आगा, उससे अच्छा इसको रख लिए, चलिए, और जब गर्म का दीन होता है, तो हवा कहां से चलता है, राजास्थान से चलता है, हवा कहां से चलता है, राजास्थान से चलता है, देलही की तरहाता है, और देलही में खूब गर्मी पड़ता है, इसको रिवर से होता है, क्यों होता है, क्यों होता है, क्यों होता है, क्योंकि गर्मी के दिन में क्या होता है wine from the hot dessert of राजस्थान wines from the hot desserts of राजस्थान जो राजस्थान का hot dessert है वहाँ से चले आता है towards देलही towards देलही वाले साइड में towards देलही and देलही विकम्स very hot और देलही में बहुत गर्मी परने लगता है and देलही विकम्स hot नहीं, very hot बहुँ ज़्यादा टेम्परेचर हाई हो जाता है very hot चलिए, बस आपको इतना याद रखना है और क्या याद राखना है, रादस्थान से डेली और गरमी के दिन में हवा आ जाता है, और ठंधा में बस याद रखना है, जो northern mountains है, वहा से northern plains में चले आता है, mountain क्या होता है, उंचा जगा? फ्रा बहुत बता जेता हूँ, चलिए, दो मिनट, mountain क्या होता है, जो उंचा जगा ह पठार होता है तो ऐसा जो उचा जगह है वहां से हवा नीचे जगह पर आजाएगा और नीचे वाले सर्फेस को ठंधाव कर देगा उसी को बोले जाता है northern plains से northern region में आ जाता है ठंधा और खुब ठंधा परने लगता है बहुत जादा हम लोगो ठंध लगता है जो northern plains वाले रिजन है उस पर गर्मी के दिन में क्या होता है वाइंस फ्रम दी होट डिजर्ट ऑफ राजस्तान ट्वाट डेली और डेली वीकम टूमच होट ठीक है बहुत जादा गर्म हो जाता है उसके बाद हम लोग बात करते हैं क् इंसी आटी आप लोग पढ़ रहे हैं या नहीं इंसी आटी पढ़ा किजिए ठीक है चलिए पहले climate के बारे में heading लगाते हैं climate क्लाइमेट क्लाइमेट क्या होता है एवरेज वेधार पैटर्न टेकें ओवर वे लॉग टाइम आवरेज वेडर पैटर्न टेकें ओवर आ लॉंग टाइम जो एवरेज व। पैटर्न है जो बहुत लंबे समय से चलता आ रहा है ूसी कम बोलते हैं climate लगभग 25 साल का एवरेज लिया जाता है, हम लोग कहा देते हैं, 25 से 30 साल का एयर, 25 से 30 साल का हम लोग जो पूरा एवरेज होता है, वेधर उसको calculate करके हम लोग climate decide करते हैं, 25 साल, is called climate of, is called climate of that region या place, definition पर ये, एवरेज वेधर पैटर्न, taken over a long time, से 25 से 30 साल, is called climate of that place, 25 से 30 साल का जो एवरेज वेधर होता है, उसी कम बोलते हैं, climate, ठीक है, जैसे जिस जागा का temperature hot होगा, आउसकों क्या बोलेंगे, hot climate है, इतो सबको समझ में आता है, क्या लिश हो मैं इसको, पहले इसको इतना नोट की दिये, फिर मैं वो भी लिखवा ही देता हूँ, इसको अच्छे ते नोट की दिये, और प्रॉपर रेविजन करते जाएए, चलिए, अब आपको heading लगाना है, climate, climate के आगे वाला portion, आप लोग तो लगा ही चुके होंगे heading, मैं ही सिर्फ लगाता हूँ, क्लाइमेट, ठीक है, जब temperature जिस भी जगा का high होता है, जिस जगा का temperature हाई होता है, most of the time, उस जगा को हम क्या बोलते हैं, कि hot climate है वहाँ का, climate क्या है, climate hot है, और जिस जगा का temperature, जिस जगा का climate hot है, वहाँ पर बारित भी हो रहा है, तो उसको हम क्या बोलेंगे, weight है, and, और वहाँ पर अगर, heavy rainfall भी हो रहा है, और climate भी तेध है, तब हम उसको बोलते है, climate hot and wet, climate, hot and wet, गर्म climate और भींगा हुआ climate, ठीक है, जैसे इसका एक table दिया हुआ, NCRT में, आप देखिएगा, पुरा average calculate करकर के दिया हुआ है, जन्वारी के महिने में, फेबरुआरी के मार्च, मार्च, माई, जून, आप प्लेस का दिया हुआ है, केरल का दिया हुआ है, तिरुवन्थ पूराम का, और जैपूर ये सब का दिया हुआ है, NCRT में, तो उसको आप एक बार उस चार्ट को एक बार पढ़ लेजेगा, NCRT से वो चार्ट लिखवाना जरूरत नहीं है, ठीक है, जो उससे कन्क्लूजन निकलते हैं, उसको हम लोग लिख लेते हैं, ठीक है, केरल के कौन से रीजन से लेना है, तिरुवनन, तिरुवनन्थ पूराम, तिरुवनन्थ पूराम, तिरुवनन्थ पूराम, इसका जो टेंपरेचर है, जब आप बूक में देखेगे, देखोगे, तब इसका टेंपरेचर मोडरेटली होट है, और भींगा हुआ भी है, मतब वहाँ बारिच भी होता है, और गर्म टेंपरेचर भी है, तो मोडरेटली होट है, और वेट है, और भींगा हुआ टेंपरेचर भी है, मतब खुब बारिच भी होता है, सिमिलर टाइप अप टेंपरेचर जैपूर का भी है, जैपूर राजस्थान का कपिटल, ठीक है, जैपूर का भी वही है, सेम डेटा है, जैपूर का भी, इसी टाइप का डेटा है, सेम डेटा, ठीक है, जम्मू कस्मिर के Compression में इसका Temperature Hot है On the Compression of Jammu and कस्मीर Jammu और कस्मीर का Temperature Low होता है जयसा कि आपको पता होगा और इसके Compression में बहुत Hot है और Compression भी किया जाता है Temperature का ठीक है समझ में आ रहा है सबको यह नहीं आ रहा है सब जा रहा है उपर उपर से जम्मू कस्मिर में का शीरी नगर का एक्जांपल दिया हुआ है बूक में आपके तो इसको भी नोट कर लिजिए इसको भी note कर लीजिए बस इसको आपको as it is याद करते चले जाना है ठीक है थोड़ा एक दो और point लिखवाना है फिर आपका यह lecture समाप्त हो जाएगा बहुत लंबा मैं नहीं ले गया इस lecture को जो राजस्थान है उसमें अभी क्या हो रहा है उसका टेम्परेचर बहुत हाई होता है पहले यह समदिये राजस्थान का टेम्परेचर हाई होता है क्योंकि वो डेजर्ट वाला रिजन में है टेंप्रेच्र हाई होता है mostly summer में बहुर्ध ज़्यादा हाई होता है ठेंप्रेच्र मोस्ट्री उसका हाई ही होता है in the season of summer के season में अचानक कुछ सालों से क्या हो रहा है कि ठंड के दिन में यहां का temperature बहुर ज़्यादा लो हो जाता है राजस्थान का टेंप्रेचर बहुत ज्यादा लो हो जा रहा है सडेनली वेदर पैटरन में छेरचार हो गया इसके कारण से ठीक है विंटर सीजन में क्या हो रहा है राजस्थान में क्या हो रहा है टेंप्रेचर बहुत ज्यादा लो हो जा रहा है अगले class में हम लोग बात करेंगे adaptations के बारे में तो thank you, all the best